नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। कार्यभार संभालते ही एक्शन में दिखे पीएम मोदी, जारी की किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त, नौ करोड़ से ज्यादा किसानों को होगा फायदा, विपक्ष की बड़ी बेचैनी। मोदी कैबिनेट की पहली बैठक आज, मंत्रियों को विनम्र रहने की दी गई नसीहत, नए मंत्रियों के लिए BJP अध्यक्ष नड्डा ने किया खास इंतजाम। केरल के इकलौते सांसद सुरेश गोपी ने कर दिया क्लियर, बोले फैलाई गई फर्जी खबरें, मंत्री परिषद से नहीं दे रहा इस्तीफा। Supreme Court ने दिल्ली सरकार को लगाई फटकार, जल संकट संबंधी याचिका पर जताई नाराजगी, कहा हम आपकी याचिका खारिज कर देंगे, बारह जून को होगी अगली सुनवाई। यूपी में कांग्रेस की वापसी से राहुल गांधी गदगद, पूरे प्रदेश में पांच दिन निकालेंगे धन्यवाद यात्रा, रायबरेली और वायनाड की सीट पर बुरी तरह से फंसे। सबसे पहली खबर में बात पीएम मोदी की। कल शपथ लेने के बाद आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार अपना कार्यभार संभाल लिया। कार्यभार संभालने की पहली तस्वीर सामने आई। वहीं कार्यालय पहुंचते ही पीएम मोदी एक्शन मोड में दिखे। पीएम मोदी ने किसानों से जुड़ी फाइल पर साइन की। उन्होंने किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त को मंजूरी दे दी है। इससे नौ करोड़ से ज्यादा किसानों को फायदा होगा। किसानों के लिए बीस हजार करोड़ रुपए जारी किए गए, लेकिन इन सब के बीच विपक्ष की बेचैनी और बौखलाहट बढ़ी हुई है। एक्शन में है पीएम मोदी, लेकिन विपक्ष बौखलाया हुआ।
देखिए, बौखलाने का कारण है, राहुल गांधी ने कहा था कि सरकार बनते ही आपके अकाउंट में पैसे गिरने लगेंगे खटाखट खटाखट, लेकिन खटाखट तो कुछ और हो गया। प्रधानमंत्री ने बैंक अकाउंट में पैसे भेज दिए। तो ये जो वादा ये लोग करते हैं और जो लोग ये काम सुचारू रूप से करते हैं उसमें फर्क है, और इसलिए एनडीए को बहुमत मिली है। कर्नाटक से खबर आ रही है कि कांग्रेस का प्रवक्ता वहां ये कह रहा है कि जितनी गारंटी हम लोगों ने दी थी अब उसको वापस कर लेना चाहिए। अब आप ये देखिए कि किस तरीके से एक तरफ आप गारंटी के ऊपर सरकार बनाते हो, चुनाव खत्म हो जाने के बाद आप कहते हो कि नहीं इससे कोई फायदा नहीं हुआ है, लोगों ने हमें वोट नहीं दिया, इसलिए ये गारंटी खत्म कर देना चाहिए। ये कांग्रेस पार्टी के दफ्तर से कांग्रेस पार्टी का प्रवक्ता बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बातें कह रहा है। एम लक्ष्मण नाम के प्रवक्ता ने ये कहा और उसके बारे में बताया था कि वो तो मुख्यमंत्री का बिल्कुल सगा है, चुनाव भी लड़ा था, हार गया। तो ये फर्क है, लोगों को धोखे में डाल के अफवाह फैलाकर राजनीति करने में और कर्मठता से अपने वादों को पूरा करने वाले राजनीतिज्ञों के बीच, तो ये फर्क तो देश जान गया है। और यही वजह है कि प्रधानमंत्री मोदी तीसरी बार शपथ ले रहे हैं और विपक्ष तीसरी बार सल्क कर रहा है, रोध हो रहा है।
जी, अगली खबर में बात मोदी कैबिनेट की। केंद्र में तीसरी बार बनी मोदी सरकार की पहली कैबिनेट मीटिंग हुई। पीएम हाउस में आयोजित इस बैठक में शपथ लेने वाले मंत्रियों ने हिस्सा लिया। इस दौरान पीएम मोदी ने कहा कि 10 साल पहले हमारे देश में एक छवि बनी हुई थी कि पीएमओ एक शक्ति का केंद्र है, पीएमओ को लोगों का पीएमओ होना चाहिए, ये मोदी का पीएमओ नहीं हो सकता। आगे मोदी ने कहा कि सरकार का मतलब सामर्थ्य, समर्पण और संकल्पों की नई ऊर्जा है। वहीं खबर यह भी है कि भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने मोदी सरकार की नई कैबिनेट में शामिल लोगों के लिए रात्रि भोज का आयोजन किया है। कैबिनेट, मोदी कैबिनेट की मीटिंग शुरू हो गई है।
देखिए, ये कैबिनेट जो है इनको 100 दिन का टारगेट दिया गया है, बंटवारा किया जाएगा विभागों का।
हम्म
कुछ लोग खुश होंगे, कुछ लोग रोएंगे, कुछ लोग गाएंगे। लेकिन कैबिनेट को लेकर के एक सवाल बहुत ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं कि एक ऐसी कैबिनेट आपने बना दी जिसमें एक भी मुसलमान नहीं है। भाई आपने वोट नहीं दिया, आपको फिर क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो? मुस्लिम वोटर्स वो BJP को हराने के लिए स्ट्रेटजिक वोटिंग करेगा। They will ensure कि कैसे BJP हारती है, और जब आप कामयाब नहीं होते, मोदी फिर भी जीत जाते हैं, तो आप कटोरा लेकर के पहुंच जा रहे हो भाई हमारे को क्यों नहीं मिल रहा। ये बेकार की बातें हैं कि भाई मुसलमानों को नहीं दिया गया। भाई मुसलमान जैसे आम दूसरे समुदाय राजनीति में पार्टिसिपेट करते हैं, हर राजनीतिक दल हर तरह की विचारधारा में शामिल होते हैं और अपना पार्टिसिपेशन बहुत ही डेमोक्रेटिक तरीके से करते हैं, तब तो आपकी मांग जायज होगी। रही बात माइनॉरिटीज़ की, तो सिख हैं इसमें, इसमें क्रिश्चियन भी है, इसमें जो है बुद्धिस्ट भी है, तो तमाम लोगों को दिया गया है। आप वोट नहीं देते, आपको नहीं दिया जाएगा। और ये काम प्रधानमंत्री ने किया है तो बिल्कुल सही किया है। पहले क्या होता था कि BJP की सरकार बनती थी, मुस्लिम वोट देते नहीं थे, लेकिन फिर भी एक दो रिप्रेजेंटेशन दे दिया जाता था। इस तरह की राजनीति को के ऊपर पूर्ण विराम लगा करके प्रधानमंत्री मोदी ने एक अच्छा संदेश दिया है।
जी, इस खबर में बात अफवाह गैंग के सक्रिय होने की। केरल में भारतीय जनता पार्टी के इकलौते सांसद हैं सुरेश गोपी। सुरेश गोपी दक्षिण भारतीय फिल्मों के सुपरस्टार हैं। कल उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी के साथ मंत्री पद की शपथ ली। इस बीच एक अफवाह उड़ने लगी कि सुरेश गोपी अपने पद से इस्तीफा देना चाहते हैं, क्योंकि उनके पास कई फिल्मों के प्रोजेक्ट्स हैं और वो मंत्री पद से इस्तीफा देकर फिल्मों में काम करना चाहते हैं। लेकिन इस खबर पर खुद सुरेश गोपी ने सफाई दी है और कहा है कि कुछ मीडिया प्लेटफॉर्म पर गलत खबरें फैलाई जा रही हैं कि मैं मोदी सरकार के मंत्री परिषद से इस्तीफा देने जा रहा हूं, यह सरासर गलत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हम केरल के विकास और समृद्धि के लिए प्रतिबद्ध हैं।
अब क्लियर कर दिया है सुरेश गोपी ने कि अफवाह फैलाई जा रही है।
देखिए, क्लियर तो कर दिया, सवाल यह है कि यह अफवाह आई कहां से? क्या उन्होंने कोई बयान दिया, उनकी कोई बाइट है, कोई प्रेस रिलीज है, कहीं उन्होंने, मुझे समझ में नहीं आ रहा इतनी बड़ी बात कुछ चंद कांग्रेसी चट्टे बट्टे अफवाह फैलाते हैं। जो काम पूरे चुनाव में इन लोगों ने किया, गंदगी फैलाई, अफवाह, झूठ, मिथ्या, मिथक का प्रचार प्रसार किया, और टेलीविजन चैनल वाले, ये तो वही हुआ कि किसी ने आके कही, कह दिया कि कि कौवे ने तुम्हारे कान को उड़ा ले गया, तो आप अपने कान को देखने के बजाय कौवा के पीछे भाग रहे हो। भाई कोई टेलीविजन चैनल में इतने भी लोग कैपेबल लोग नहीं बैठे हुए हैं कि कम से कम उनको फोन करके पूछ लो कि भाई इस तरह की खबर आई, कंफर्मेशन कोई तो कर लेता। लेकिन नहीं, यही कांग्रेस पार्टी की शक्ति है जिसके सामने भारतीय जनता पार्टी हार गई। अफवाह फैलाने की कैपेसिटी। अभी बेचारा वो शपथ लेकर के उठे और दो घंटे में खबर आ गई कि, और बहाना क्या कि सारे फिल्मों को पूरा करना है। मतलब आपने पहले, आप समझिए किसके पीछे क्या खेल है कि केरल में पहली बार कोई व्यक्ति जीता है, उसके पीछे सारे लोग पड़ गए, सारे लोग पीछे पड़ गए कि भाई ये तो नॉन सीरियस है, फिल्म में जाएगा, फिल्म एक्टर है, एक नॉन सीरियस व्यक्ति को आपने मंत्री बना दिया। तो आप ये समझिए कि प्रोपेगेंडा का स्तर किस स्तर पे है। अब किसी को पनिशमेंट तो मिलेगा नहीं, क्योंकि हिंदुस्तान में झूठ बोलना कोई अपराध नहीं है। झूठ बोलना पाप माना जाता है, लेकिन अपराध नहीं माना जाता। इस तरह के फेक न्यूज फैलाने वालों को अगर आप जेल में डालिए, देखिए बाकी सारे लोग सुधर जाएंगे, लेकिन ऐसा तो कानून है नहीं। तो ये लोग धड़ल्ले से, अभी देखिए कुछ दिन में खबर आएगी नीतीश कुमार छोड़ के जा रहे हैं, फिर टीडीपी की खबर आ गई, क्या टीडीपी वाले कुछ और कर रहे हैं। तो ये इस तरह की चीजें इनका धंधा बन गया है कि ये अफवाह उड़ाए बगैर एक दिन जिंदा नहीं रह सकते।
जी, और अब बात केजरीवाल सरकार की। दिल्ली में बढ़ती गर्मी के मद्देनजर पानी के बढ़ते संकट को लेकर दाखिल दिल्ली सरकार की याचिका पर Supreme Court ने सुनवाई की और इसे 12 जून तक टाल दिया है। दिल्ली सरकार की याचिका में त्रुटि अब तक नहीं सुधारे जाने से नाराज Supreme Court ने सरकार को फटकार लगाई है। जस्टिस प्रशांत मिश्रा और जस्टिस प्रसन्ना वराले की बेंच ने कहा कि आप तो जल्द सुनवाई के लिए आए थे, तो याचिका में त्रुटि सुधारने में जल्दबाजी क्यों नहीं दिखाई। बता दें कि पिछले सुनवाई में Supreme Court ने आदेश दिया था कि 7 जून से हिमालय प्रदेश एक सौ सैंतीस क्यूसेक पानी यमुना में छोड़े। आज तो जमकर फटकार लगाई है Supreme Court ने।
देखिए इनका धंधा है, इनको काम धाम थोड़ी करना है, हर चीज पे राजनीति करनी है। अगर त्रुटि सुधार हो जाए, Supreme Court का आदेश आ जाए, सब कुछ हो जाए, तो फिर ये कैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहेंगे हरियाणा ने रोक लिया, ये BJP वाले ने पानी रोक लिया। भाई देखिए यही लोग बड़े पहुंचे हुए नौटंकीबाज हैं।
ये जज साहब को अभी समझ में नहीं आ रहा है। भाई केजरीवाल ने क्या किया? Supreme Court के फैसले का जो मजाक उसने उड़ाया बाहर आकर के, कहा गया था उसको कि भाई आप अपने केस के बारे में बातचीत नहीं करेंगे, घूम घूम के इंटरव्यू दे रहा था कि मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। आप ये तो आंखों के सामने हुआ ना। कहा गया कि भाई आप इस केस से जुड़े हुए गवाहों से आप मुलाकात नहीं करेंगे, उनसे मिलेंगे जुलेंगे नहीं। अब देखिए संजय सिंह के साथ घूम रहा था, संजय सिंह भी तो आरोपी है इसके अंदर। तो आप इस चीज को समझिए, सिस्टम कुछ लोगों के लिए बहुत ज्यादा ढिलाई बरतता है जानबूझकर। तो इस तरह का फटकार लगाने से कोई फायदा थोड़ी है। रिजेक्ट कीजिए, सुधार नहीं कर रहे। आज जज साहब को कहना चाहिए कि हटाओ उस पीआईएल को, नहीं सुनना है, तुम जानो तुम्हारा काम जाने। भाई सरकार चलाने का काम आपका है, पानी मुहैया कराना ये दायित्व तो आपका है। पानी कौन दे रहा है नहीं दे रहा है, ये आप उसके ऊपर राजनीति कीजिएगा तो ये तो गलत तरीका है। लेकिन यही इनका तरीका यही अब तक का रहा है कि कुछ भी होता है किसी और के माथे जो है वो आप उसका ढेस लगा दो, किसी और के माथे पे टोपी पहना दो। तो इसके अलावा आम आदमी पार्टी को कोई काम धाम आता नहीं है। ये त्रुटि सुधार करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इतने करोड़ों करोड़ रुपए के आप जो है वकीलों को पाल रहे हो, उन लोगों के पास वक्त नहीं है, या फिर आप इसके ऊपर घटिया राजनीति करना चाह रहे हो, एक साजिश के तहत आप चीज़ों को लंबा खींच रहे हो।
जी आखिरी खबर में बात राहुल गांधी की। लोकसभा चुनाव 2024 के रिजल्ट आने के बाद कांग्रेस पार्टी यूपी में अपनी जीत से उत्साहित है। 11 जून से 15 जून के बीच धन्यवाद यात्रा की शुरुआत करने जा रही है। इस यात्रा की शुरुआत रायबरेली से कांग्रेस सांसद राहुल गांधी करेंगे। तो यूपी में राहुल गांधी की एक्टिविटी काफी ज्यादा देखी जा रही है। उधर वायनाड के समर्थक भी राहुल गांधी को वहीं रहने की बात कर रहे हैं। ऐसे राहुल गांधी रायबरेली और वायनाड के बीच बुरी तरह से फंसते नजर आ रहे हैं। अब क्या करेंगे राहुल गांधी?
देखिए राहुल गांधी ऐसा काम कर रहे हैं कि अभी समाजवादी पार्टी जो है इनको खरी खोटी सुनाएगी। भाई जीत हुई है अखिलेश यादव की वजह से, और ढिंढोरा पीटेंगे कौन? राहुल गांधी। क्रेडिट चोर, क्रेडिट चुरा लो। देश भर में हारे भाई, नौ ऐसे राज्य हैं जहां कांग्रेस पार्टी खाता नहीं खोल पाई, वहां अपना विजय जुलूस लेकर के जाओ, और वो तो आप छोड़ दीजिए। कर्नाटक में जो आप वादा करके आए थे वो पूरा क्यों नहीं हो रहा है? लोग वहां ढूंढ रहे हैं आपको। ये भी बताएं कि उन महिलाओं को आप क्या जवाब देंगे जिनको आपने गारंटी कार्ड दिया था एक लाख रुपए का।
भाई लोग ऑफिस आ रहे हैं ना, ढूंढ रहे हैं, उनको क्या आप जवाब देंगे? तो कहने का मतलब ये है कि कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी को बढ़ा चढ़ा कर अब ये कहते हैं कि मैं आज यात्रा पर निकल रहा हूं इसलिए हम लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं बनेंगे। भाई जो काम करना है वो काम करना चाहिए। घोषणा होनी थी कि हाँ मैं लीडर ऑफ अपोजिशन का दायित्व लेने को तैयार हूं, वहां से आप भाग जाओगे और दूसरे की मेहनत के ऊपर अपना परचम लहराना, क्रेडिट चुराना, ये काम में आप लगे हुए हो। तो खैर ठीक है, आप पांच दिनों तक यात्रा कीजिए, विजय जुलूस, वहां देखते हैं कि भाई वहां पे क्या होता है, वहां से क्या खबर आती है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश और विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, capital tv को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।